कर आगता है दोस्तों आपका एक और नहीं वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डबलू-box या आपके पास अंड्रॉइल फोन है तो आप आपके पास तो उसके लिए क्पूरी वीडियो होने वाली है तो मैं आप लोगों को अपने XVR की स्क्रीन पर लेके चलता हूं और उहाँ पर बताता हूं कि हमें अपने XVR या DVR या NVR में क्या सेटिंग्स करनी पड़ेगी, कि हमें किस option में जाना पड़ेगा, इससे कि हमें पता चल जाए कि हमारा XVR या DVR या NVR है, उस पर कौन सी application सपोर्ट करती है, यह सारी सेटिंग हमारे जो DVR या XVR होता है, उसी के अंदर होती है, तो मैं आपको उस आप मेरे XVR की स्क्रीन पर आचुके हैं, सबसे पहले आपको राइट क्लिक करना है, यह पासवर्ट मांगेगा, मैं पासवर्ट डाल देता हूं इसे, इसके बाद आपको मेन मेन्यू में जाना है, इसके बाद आपको configuration का option मिलेगा, इस पर क्लिक कर देगा है, इसके बाद आपको यहां पर network का option मिलेगा, यहां पर आपको अगर आपने internet को से connect करना है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है, और automatic जो भी आपके वाइफाई का IP होगा, इसे automatic कर लेगा, उसके बाद आपको P2P option पर चले जाना है, यहां पर सबसे पहले तो आपको Android application का ब iPhone के लिए download कर सकते हैं, और अगर आपके पास iPhone है, तो आप देख सकते हैं, यहां से easily download करके आप अपनी application को online कर सकते हैं, उसके बाद यहां से आपको barcode मिलेगा, जो कि इसका serial number होता है, यह का cloud ID कर सकते हैं, इसकी online करने के लिए user ID कर सकते हैं, वो भी आपको इहीं पर देख करना पड़ेगा, जिससे कि आपको DVR है, उसमें camera automatic चल जाएं, और आपको username password डालना पड़ेगा, अगर आप चाहते हैं कि उसके लिए भी मैं पर्टिकुलर वीडियो उना हूं, तो उसके लिए भी आप मुझे नीचे comment कर सकते हैं, और उसके लिए भी एक पर्टिकुलर व करेंगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा, और CCTV की नहीनी information के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर आपको अपने CCTV camera में कोई दिक्कत आ रही है, और आपको उसका solution नहीं मिल रहा है, तो आप हमें Instagram पर follow कर सकते हैं वहाँ पर हमाँ आपको वीडियो कोल करके आपको जो भी समाधान है वो करा देंगे, धन्यवाद दोस्तों